प्रिय दोस्तों, क्या आप भी UPSC, IPS, IAS बनना चाहते हो? तो इस वीडियो को पूरा देखिए, जिसमें 12 बहुत ही महत्वपूर्ण सवाल पूछे जाने वाले हैं, जो कि UPSC, IPS, IAS के एग्जाम में पूछा जाता है। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। उससे पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन के बटन को दबा दीजिए, जिससे कि आपको न्यू वीडियो मिलती रहेगी। हमारा पहला सवाल है, भारत का राष्ट्रीय पेड़ कौन सा है? आपका ऑप्शन है ए नीम, बी चंदन, सी बरगद या ऑप्शन डी अशोक। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन सी बरगद। इसका सही उत्तर होगा। आपका दूसरा सवाल है, यूएनडीपी का पूरा नाम क्या है? हमारा ऑप्शन है option A United National Development Province, B United Nations Development Programme, C Arab Nation Drilling Petroleum या डी इनमें से कोई नहीं। इसका सही उत्तर होगा B United Nations Development Programme. हमारा जवाब होगा। अगला सवाल है, ऐसा कौन सा जानवर है जो दूध और अंडा दोनों देता है? आपका ऑप्शन है ए प्लैटिपस, बी मगरमच्छ, सी कॉकरोच या फिर डी याक। आपका सही जवाब होगा ए प्लैटिपस। इसका उत्तर होगा। हमारा अगला सवाल है, महात्मा गांधी का डैंडी मार्च कब प्रारंभ हुआ था? आपका ऑप्शन है ऑप्शन ए मार्च 1930 में, बी जून 1930 में, सी अगस्त 1930 में या ऑप्शन डी सितंबर 1930 में। इसका सही जवाब होगा ऑप्शन ए मार्च 1930 में। आपका आंसर होगा। आपका पांचवा सवाल है, भारत की उत्तरी सीमा पर स्थित पर्वत कौन सा है? हमारा ऑप्शन है ए मैकाल पर्वत, बी हिमालय पर्वत, सी नीलगिरी पर्वत या डी अरावली पर्वत। आपका सही उत्तर होगा ऑप्शन बी हिमालय पर्वत। इसका सही जवाब होगा। हमारा अगला सवाल है, रेलवे बोर्ड की स्थापना कब की गई थी? आपका ऑप्शन है ए 1915 में, बी 1903 में, सी 1899 में, डी 1905 में।
इसका सही आंसर होगा ऑप्शन डी 1905 में। आपका सही जवाब होगा। अगला सवाल है, एक कक्षा में 15 लड़कों की औसत आयु 11 वर्ष है। यदि 9 वर्ष के 5 लड़के कक्षा में और सम्मिलित हो जाएं तो अब उनकी औसत आयु क्या होगी? आपका ऑप्शन है ऑप्शन ए 10 वर्ष, बी 20 वर्ष, सी 10.5 वर्ष या फिर डी 10.33 वर्ष। हमारा सही जवाब होगा सी 10.5 वर्ष। इसका सही उत्तर होगा। आपका अगला सवाल है, मोर को भारत के राष्ट्रीय पक्षी के रूप में मान्यता कब प्रदान किया गया था? हम सबका ऑप्शन है ऑप्शन ए 1949 में, बी 1950 में, सी 1951 में या डी 1952 में। हमारा सही उत्तर होगा ऑप्शन डी 1952 में। आपका सही जवाब होगा। आप सबका अगला सवाल है, भारत का ग्रैंड ओल्ड मैन किसे कहा जाता है? आपका ऑप्शन है option A Dadabhai Naoroji, B Mahatma Gandhi, C Gopal Krishna Gokhale या ऑप्शन डी सुभाष चंद्र बोस। इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन ए दादा भाई नौरोजी। आपका सही जवाब होगा। हमारा अगला सवाल है, विश्व में काले रंग के हंस किस देश में पाए जाते हैं? आपका ऑप्शन है A Maldives, B Indonesia, C Australia या फिर डी अफगानिस्तान। आपका सही जवाब होगा सी ऑस्ट्रेलिया। इसका उत्तर होगा। अगला सवाल है, वो प्रथम महिला कौन थी जिसने 7 प्रमुख सागर तैरकर पार किए थे? हमारा ऑप्शन है option A Chandni, B Bula Chaudhary, C Mridula Rajeev, D Priya Shanbhag. इसका सही जवाब होगा ऑप्शन बी बुला चौधरी। हमारा सही जवाब होगा। आपका अगला सवाल है, रामायण का फारसी अनुवाद ट्रांसलेशन किसने किया था? आपका ऑप्शन है A Amir Khusro, B Malik Muhammad Jayasi, C Abdul Qadir Badayuni या डी मुल्ला शीरी।
हम सबका सही उत्तर होगा सी अब्दुल कादिर बदायूनी। आपका सही जवाब होगा। यह सवाल आप सब के लिए है, जिसका जवाब आप सब कमेंट बॉक्स में बताइए। आपका सवाल है, वो कौन सा जानवर है जो अंधेरे में भी देख सकता है? हमारा ऑप्शन है ए चीता, बी भेड़िया, सी तेंदुआ, या ऑप्शन डी भालू। इस प्रश्न का उत्तर आप सबको कमेंट बॉक्स में बताना है। धन्यवाद।